नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ निकॉन केमरे की सेटिंग जिससे आप निकॉन केमरे से केनन केमरे जैसी शार्प और कूल पिच्चर ले सकते हैं यह मेरे पास निकॉन का इसमें मैं आपको बताता हूँ आपको क्या क्या सेटिंग करने जिससे आप अच्छे और कूल रिजल्ट ले सकते हैं सबसे पहले तो आप मैं स्कॉलिटी आप फाइन पर रखें नॉर्मल होता है फाइन होता है फाइन पर रखें इसके बाद आप मैं साइज लार्ज रखें म ओटो बेकेटिंग आप ओफ रखें इस डियार हाई डानिमेक रेंज को आप ओफ रखें ऑटो डी लाइटिंग ओफ रखें वाइड बिलेंस आप ओटो रख सकते हैं आई यह स्वाप चेंज करेंगे इसे अगर आप मैनल मोड पर काम करते हैं इसके बाद आता है अपना सेट पिचर कंट्रोल यह हमेशा एजटी पर रखना है एजटी पर ही रखना है और यह एजडी में भी सेटिंग होती है जो मेन होती हो मैं भी आपको बताऊंगा कि और फोकस हमैसा सबस्तै अफ यह सिंग्ल शर्व आए ठंप कि रहें कि और और आप और खौकस पर रखें इसमें एक सिंगल पॉइंट भीठे संगल आ लें वरना यह आपका जब करने जहां पर आपको फोकस कोईट होगा वह का फोकस मिलाएगा उसके बाद आप कि मट्राइज आए AND मेटिंगं पर मेटिंग मोड आपको मेक्र्टिक्सी रखना है सेंटर पर नहीं जाना है और स्पोट्ट पर नहीं जाना है आपको मेट्रिक्स रखना है इसके बाद जो सेट पिच्टर कंट्रोल की अपने सेट किया हुआ इसके में सेटिंग आपको बताता हूं जिससे आपको अब आप सेट पिच्टर मेनियु में जाके सेट पिच्टर कंट्रोल में आईए इसको सेट कीजिए यहां से स्टेंडर पे जाके इसको आगे सेट कीजिए और इसमें शार्पिंग आप कर दीजिए पांच पॉइंट जिसमें बढ़ा रखे जिए मैं वापस बता जाता हूं एक दो तीन चार पांच पॉइंट आगे और ओके करते हैं यह सेटिंग आपको इतना अच्छा रजल्टी देगी जैसे केनन के पिच्चर कूल और शार पाते हैं वैसे रजल्टी निकॉन से मिलने लगे हैं अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब जरू करें और आपको और केमरे की सेटिंग के बार में क्या जानना है वो मुझे कमेंट में लिखें मैं आपको वीडियो बना कर बताता है रहूं हमाशकार